Hello friends, good morning. मैं मुकेश, आप सभी का हमारे YouTube channel CAREERPOINT पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं BIHAR STET सामाजिक विज्ञान का भूगोल TEST number 25। TEST number 24 तक हो चुका है। इसका लिंक आपको नीचे दे दिया जाएगा, जहां से आप चौबीसों TEST को आराम से देख सकते हैं। देखिए भूगोल के अलावे आप अगर आपका सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स है, पॉलिटिकल साइंस है या फिर आपका हिस्ट्री है तो वो भी आप आसानी से TEST दे सकते हैं। उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा नीचे, और प्लेलिस्ट में भी जाकर आप TEST दे सकते हैं। दोस्तों इधर एक सप्ताह से लगभग TEST बंद हो चुका था, हमारी तबीयत थोड़ी सी गड़बड़ थी और आज फिर सभी आप सभी के लिए लेकर आया हूँ आज TEST नंबर 25। और आज से कोशिश करूँगा कि रेगुलर TEST हो और थोड़ा सा आप लोग मैनेज कीजिएगा। और इस वीडियो का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो ये हमारा teligram channel है, जहाँ से आप इसका पीडीएफ मिल जाएगा। और ये दोस्तों हमारा Facebook page है, प्लीज़ दोस्तों इसे ज़रूर से ज़रूर लाइक करें और यहाँ से भी आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं। चलिए आज का देखते हैं हम लोग पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है कि ग्रीष्म ऋतु का कौन सा स्थानीय तूफान है जो कहवा की खेती के लिए उपयोगी होता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, है ना, कि ग्रीष्म ऋतु में ये स्थानीय तूफान चलती है। देखिए, है ना, स्थानीय हवा है, स्थानीय तूफान भी इसको कह सकते हैं, क्योंकि ये तेज हवा होती है, इसी वजह से इसको तूफान नाम दिया गया है। और ये कहवा की खेती के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। तो कहवा की खेती कहाँ होता है? कर्नाटक में होता है, है ना। तो ये जो वर्षा होती है, ये, ये जो तूफान आती है, इसमें हल्का फुल्का पानी भी पड़ता है, ठीक ना। तो इसको आम्र वर्षा कहा जाता है। क्या कहते हैं? आम्र वर्षा, क्योंकि आम के जो पौधे होते हैं उसमें ये काफ़ी लाभ पहुंचाता है, इसलिए इसको आम्र वर्षा कहते हैं। और ये कहाँ होता है? तो कर्नाटक में होता है। तो ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपका दूसरा नंबर कि जनवरी में चेन्नई का तापमान कोलकाता से रहता है। अब देखिए, देखिए आपको मैप पे पता होना चाहिए कि कोलकाता कहाँ है और चेन्नई कहाँ है, है ना। तो देखिए आपको थोड़ा सा मैप यहाँ पे ड्रॉ करते हैं। ये देखिए हमारा चेन्नई, तमिलनाडु, ये हमारा तमिलनाडु है, तमिलनाडु की राजधानी हो गया चेन्नई, ठीक है। और कोलकाता कहाँ है? कोलकाता है तो ये पश्चिम बंगाल यानी वेस्ट बंगाल ये है, तो वेस्ट बंगाल की राजधानी कोलकाता है। तो ये इसकी अपेक्षा ये क्या कह रहा है, तापमान क्या होगा, गर्म होगा या, अ, मतलब अधिक होगा या कम होगा तापमान। तो देखिए साउथ में ये जो है तमिलनाडु है, ये जीरो डिग्री यानी भूमध्य रेखा के पास है, यानी नज़दीक है। तो जो भी शहर या जो भी देश, जो भी गांव है ना, कुछ भी कह सकते हैं, अगर भूमध्य रेखा के जो जितना नज़दीक होगा वो उतना ही गर्म होगा, है ना। तो इसकी अपेक्षा ये क्या है, गर्म है, तो यहाँ क्या रहेगा, तापमान अधिक रहेगा चेन्नई में, है ना। तो आप समझ सकते हैं कि चेन्नई का तापमान जो है कोलकाता से क्या रहेगा, अधिक रहेगा। इस टाइप का प्रश्न आपको पूछ लिया जाता है। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, है ना, आपको अक्षांश देशांतर, कटिबंधीय क्षेत्र, तो ये आराम से बना सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं थर्ड नंबर की भारत में भारत में वर्षा पूर्व की अपेक्षा पश्चिम की ओर होती है। अब देखिए कह रहा है कि उत्तर भारत में, है ना, उत्तर भारत की बात कर रहा है, पूर्व की अपेक्षा पश्चिम की ओर। अब देखिए ये है भारत, तो इधर है ईस्ट और इधर है वेस्ट, तो पूर्व की अपेक्षा पश्चिम में वर्षा क्या होती है, कम होती है। देखिए बारिश आती है, मतलब एक जून को आता है, सबसे पहले कहाँ आता है एक जून को, तो सबसे पहले आता है केरल में। और केरल में आने के बाद ये दो भागों में बढ़ जाती है, एक अरब सागर की शाखा, ये बंगाल की खाड़ी की शाखा, बहुत बार आपको बताए हैं। तो देखिए बंगाल की खाड़ी की जो शाखा आती है तो इधर नॉर्थ ईस्ट के जो राज्य हैं सेवन सिस्टर, वहाँ बहुत बहुत अधिक वर्षा कराती है। इसके बाद ये पूर्व की ओर, सॉरी पश्चिम की ओर मुड़ती है, तो पश्चिम की ओर जैसे जैसे आगे बढ़ते जाती है, यानी सबसे पहले वेस्ट बंगाल जाएगी, बिहार जाएगी, यूपी जाएगी, दिल्ली जाएगी, तो जैसे जैसे पश्चिम की ओर चलते जाते हैं तो क्या होता है, वर्षा कमते चला जाता है दोस्त, है ना। तो क्या हो जाएगा, कम होते चला जाता है। तो ठीक है, ये सब कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए मैप के माध्यम से, ठीक है। तो जैसे जैसे हम पूर्व से पश्चिम जाएंगे तो क्या होगा, वर्षा कमते होते चल जाएगा, नहीं वर्षा कम होते चलती चल जाएगी। नेक्स्ट प्रश्न है आपका चार नंबर की मानसून शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम खाली स्थान के नाविकों ने किया था। अब देखिए आपको बताए थे जो मानसून शब्द है इसका जो सबसे पहले प्रयोग किए थे ये अरबवासी किए थे, है ना। अरबवासी यहाँ से व्यापार करते थे और वही सबसे पहले मानसून शब्द का प्रयोग किए थे। इन लोग नाविक थे, है ना, व्यापार करते थे नाव के माध्यम से, यानी पानी वाले नाव के माध्यम से, तो वही नाम सबसे पहले दिए थे मानसून। नेक्स्ट प्रश्न है आपका फाइव नंबर, पश्चिमी घाट पहाड़ के पश्चिम भाग में वर्षा होती है। अब देखिए ये पश्चिमी घाट पर्वत है, है ना, ये पश्चिमी घाट पर्वत है, तो पश्चिमी घाट पर्वत ये देखिए थोड़ा सा मोटा कर दिए और इसका इधर वाला भाग हो जाएगा पूर्वी भाग, इधर वाला भाग हो जाएगा क्या, पश्चिमी भाग, यानी ईस्ट और वेस्ट। तो देखिए वर्षा आता है, जो मानसून आता है दोस्तों, सबसे पहले अरब सागर से आता है। ये क्या है, अरब सागर। तो अरब सागर से होके आता है तो पश्चिमी भाग पे टकराता है। तो पश्चिमी भाग पे जैसे ही टकराता है यहाँ पे पश्चिमी घाट पर्वत पे, तो पश्चिमी ढाल पे ये बहुत अधिक वर्षा करती है। जैसे जैसे ये पूर्वी ढाल की ओर जाती है तो वर्षा काफ़ी कम हो जाता है। तो यहाँ क्वेश्चन क्या कर रहा था, तो पश्चिमी घाट पहाड़ के पश्चिम भाग में वर्षा क्या होगी, अधिक होगी, क्योंकि सबसे पहले ये पश्चिमी घाट पे, पश्चिमी घाट के पश्चिम छोर पे टकराई वर्षा, है ना, यानी मानसून टकराया, ठीक है, ये जो मानसून आता है तो पश्चिम छोर पे बहुत अधिक वर्षा करती है। जैसे जैसे ये पूर्व की ओर आती है यानी ईस्ट की ओर आती है तो वर्षा काफ़ी कम हो जाता है। अगर पश्चिम छोर पे अगर मान लीजिए 200 सेंटीमीटर वर्षा हो रही है तो पूर्वी छोर पे मात्र 50 सेंटीमीटर वर्षा हो गई, है ना। और इसी को कहा जाता है विमुख क्षेत्र। इसको क्या कहते हैं, विमुख, और इसको कहते हैं विमुख। जहाँ पे कम वर्षा होता है उसको कहते हैं विमुख, और जहाँ अधिक वर्षा होता है उसको कहते हैं विमुख, यानी पर्वत विमुख क्षेत्र, और ये हो जाएगा पर्वतीय विमुख क्षेत्र। तो ये दोनों बात याद रखें, कभी कभी पूछ लिया जाता है। अगला प्रश्न है आपका सिक्स नंबर की पर्वत का खाली स्थान भाग वृष्टि छाया प्रदेश होता है। तो देखिए अभी आपको बताए कि पर्वत का जो, जैसे देखिए ये कोई पर्वत है, इसको हटा देते हैं, ये देखिए कोई पर्वत मान लीजिए ये कोई पर्वत है, ठीक है, ये कोई पर्वत है। अब इधर से मानसून आ रहा है, है ना, तो इधर की ओर टकराया, इधर इसका पूर्वी भाग हो जाएगा, इधर पश्चिमी भाग हो जाएगा। तो इसके पूर्व पश्चिमी भाग पे बहुत अधिक वर्षा कराएगी और कराते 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 ऊपर की ओर जाएगी, और ऊपर की ओर जाने के बाद जब ये इधर की ओर लौटेगी तो इधर अगर वर्षा हो रहा है 200 सेंटीमीटर तो इधर होगा मात्र 50 सेंटीमीटर, ठीक है। और जो इसका वृष्टि छाया प्रदेश, इसको कहा जाता है वृष्टि छाया प्रदेश, यानी पूर्वी भाग को क्या कहेंगे, वृष्टि छाया प्रदेश, और यहाँ मात्र 50 सेंटीमीटर वर्षा होगी। तो पवन का विमुख, इसको क्या कहते हैं, अभी आपको बताए थे पिछले प्रश्न में, विमुख भाग इसको कहते हैं। पवन कहीं कहीं आपको मिलेगा पवन का विमुख भाग, क्योंकि हवाएं आती है ना, और कहीं कहीं मिलेगा पर्वत का विमुख भाग, क्योंकि पर्वतों पर वर्षा कराती है। तो दोनों में, दोनों एक ही चीज़ है, आप लोग हड़बड़ाइएगा नहीं, ठीक है। तो पवन का विमुख भाग इसको कहते हैं, और अगर पश्चिमी भाग कहता तो पवन का क्या हो जाता है, विमुख, इधर होता है वी और इधर होता है भी, तो दोनों याद रखिएगा। अगला है सेवन नंबर प्रश्न कि हमारे देश में लगभग कितने प्रजातियों के पौधे पाए जाते हैं। तो आप अगर किताब पढ़े होंगे तो उसमें आपको दिया गया है कि सैंतालीस हजार प्रजातियों के पौधे हमारे देश में लगभग पाए जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका एट नंबर कि भारत में जैव विविधता के मामले में विश्व में कौन से स्थान है। तो जैव विविधता के मामले में भारत दसवें स्थान पे है ना, और एशिया में कितने स्थान पे है, तो चौथे स्थान पे। तो दोनों याद रखिएगा, विश्व में दसवें और एशिया में चौथे। नेक्स्ट प्रश्न है आपका नाइन नंबर, भारत में कितने फूलों के पौधे पाए जाते हैं, है ना। फूलों के पौधे कितने पाए जाते हैं, तो पंद्रह हजार फूलों के पौधे पाए जाते हैं, जो विश्व के फूलों के पौधे का कितना है दोस्तों, मात्र छः परसेंट है, ठीक है। छः परसेंट जो है वो भारत में पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका दस नंबर कि बिना फूल वाले पौधे को क्या कहते हैं। तो जो बिना फूल वाले पौधे होते हैं उसको फर्न या शैवाल कहते हैं। ये सभी आपके बुक में दिया गया है, ठीक है। जितने भी प्रश्न लिए गए हैं दोस्तों ये क्लास नाइन और क्लास टेन से लिए गए हैं, ठीक है, और वो भी बिहार टेक्स्ट बुक जिससे आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे, है ना। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों। अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए और अभी हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो मिलता रहे और आपकी तैयारी अच्छी हो जाए। और आप आराम से हंड्रेड प्लस, ये हमारी गारंटी है कि हंड्रेड क्या, वन, वन, वन टेन, है ना, वन हंड्रेड टेन प्लस आप मार्क्स ला सकते हैं। अगर आप मेरे साथ जितने भी हम वीडियो कराए हैं सभी अगर आप देख लेते हैं तो 110 प्लस आपका से कम आ ही नहीं सकता है, ठीक है। तो आपका रिजल्ट एकदम कंफर्म हो जाएगा। जैसे ही आप 110 प्लस लाइएगा तो आप कंफर्म हो जाएगा। तो देखिए बिना फूल वाले पौधे कौन होते हैं, फर्न तथा शैवाल। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका 11 नंबर की भारत में लगभग कितने प्रजातियों के जानवर पाए जाते हैं, ठीक है। तो भारत में नवासी हजार लगभग प्रजातियों के जानवर पाए जाते हैं, ठीक है। लेकिन आपको तो इतने पता नहीं होगा, मात्र आप 10 20 50 के नाम आप जानते हैं, लेकिन कितने भारत में पाए जाते हैं? नवासी हजार प्रजाति पाए जाते हैं दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं आपका बारह नंबर की गंगा के गंगा के डेल्टा प्रदेश में किस प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं? बहुत बार आपको बताएं और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जो गंगा और ब्रह्मपुत्र की नदी से जो डेल्टा का निर्माण होता है उसे कौन सा डेल्टा कहते हैं? तो सुंदरवन का डेल्टा कहते हैं। क्या कहते हैं? सुंदरवन का डेल्टा। देखिए सुंदरवन इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि सुंदरी वृक्ष के नाम से ही इसका नाम पड़ा है सुंदरवन। और वन का मतलब क्या हो गया? जंगल है, यानी ये सुंदरी वृक्ष का ये जंगल है, इसीलिए सुंदरवन इसको नाम दिया गया है। किन दो नदियों के मिल मिलने से बनी है? तो गंगा प्लस ब्रह्मपुत्र नदियों के मिलने से बनी है ये, है ना। इसमें किस वृक्ष की प्रधानता है? तो सुंदरी वृक्ष की प्रधानता है, जिसे मैनग्रोव भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा, कभी कभी मैनग्रोव भी दे दिया जाता है कि मैनग्रोव प्रकार की जो वृक्षें हैं कहाँ पाई जाती है? तो सुंदरवन में पाई जाती है, ठीक है। तो याद रखिएगा। यहाँ देखिए एक बंगाल टाइगर बाघ पाया जाता है, जिसको है ना बंगाल टाइगर भी कितना बार एग्जाम में पूछा गया कि बंगाल टाइगर बाघ कहाँ पाया जाता है? तो सुंदरवन में पाया जाते हैं, ठीक है। सुंदरवन में जो पौधे होते हैं दोस्तों, ये पानी से इसका जड़ ऊपर आ जाता है, ठीक है। ये देखिए कोई मान लीजिए बड़ा पौधा है, ठीक है ना, ये कोई बड़ा पौधा है तो इसका जड़ तो नीचे आया, लेकिन फिर बाद में ऊपर की ओर चल जाता है इसका जड़, ठीक है। तो आप ये इस टाइप का भी प्रश्न कभी कभी पूछ लिए जाते हैं। अगला प्रश्न है आपका तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि पृथ्वी पर एक खास किस्म वाले वनस्पति जगत एवं प्राणी जगत वाले विशाल पारिस्थितिक क्षेत्र को क्या कहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, कितना बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसको जीवोम कहते हैं दोस्तों, है ना। पृथ्वी पर एक खास किस्म, किस्म मतलब जिसमें वनस्पति जगत हो, प्राणी जगत हो, है ना, जो आपस में एक साथ रहते हो और क्रिया करते हो, उसी को कहते हैं जीवोम। जैसे कि मानसूनी जीवोम, मरुस्थलीय जीवोम, विषुवतीय जीवोम, ठीक है, विषुवत रेखीय जीवोम, यानी मतलब क्या हुआ, जो मरुस्थलीय क्षेत्र में जो जीव रहते हैं और आपस में क्रिया करते हैं, जो विषुवत रेखा के आसपास जो जीव रहते हैं और वो आपस में क्रिया करते हैं, और जो मानसूनी क्षेत्र में जो जीव रहते हैं और आपस में क्रिया करते हैं, तो इसी को कहते हैं जीवोम, ठीक है। तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका चौदह नंबर। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो मिलता रहे। नेक्स्ट प्रश्न देख रहे हैं, चौदह नंबर प्रश्न है आपका कि उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन भारत के किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? देखिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है, है ना। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, नाम ही है इसका सदाबहार, ठीक है। तो सदाबहार का मतलब होता है कि सालों भर ये क्या रहेगा, हरा भरा रहेगा, ठीक है।
तो ये भारत के किस क्षेत्र में पाया जाता है? तो ये भारत के पाया जाएगा आपको, देखिए पश्चिमी घाट पर्वत वाले क्षेत्र में पाया जाता है, क्योंकि यहाँ बहुत अधिक वर्षा होता है, है ना। केरल, केरल में जो साइलेंट वैली है, साइलेंट वैली भी कितना बार हम पूछा गया, साइलेंट वैली कहाँ है? तो केरल में है। तो केरल की जो साइलेंट वैली है ये भी सदाबहार वन है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। उष्ण कहने का मतलब हुआ ये उष्ण यानी साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साढ़े तेईस डिग्री साउथ, इसके बीच का जो क्षेत्र पाया जाता है इसी को कहते हैं उष्णकटिबंधीय। आपको बताया था ना ग्लोब पे, है ना, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच वाले क्षेत्र को कहते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, और इसमें जो भी क्षेत्र आएगा उसको कहेंगे उष्णकटिबंधीय। और सदाबहार वन के मतलब हो गया कि यहाँ बहुत अधिक सालों भर यहाँ वर्षा हो रही है तो उसको कहेंगे सदाबहार वन। और यहाँ बहुत घने घने जंगल पाए जाते हैं, किस प्रकार के पेड़ पौधे पाए जाते हैं? तो रोजवुड, महोगनी, एबोनी, बांस, इस प्रकार के यहाँ पौधे पाए जाते हैं जो बार बार एग्जाम में आपको पूछे जाते हैं। तो देखिए ये क्षेत्र कहाँ कहाँ है? तो पश्चिमी घाट पर्वत, अंडमान निकोबार। अंडमान निकोबार आप लोग देखे होंगे मैप में कि बंगाल की खाड़ी में स्थित है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, है ना। यहाँ जो वन पाया जाता है तो वो कौन से वन है? सदाबहार वन। नेक्स्ट है कि असम के ऊपरी भाग, यहाँ नॉर्थ ईस्ट वाले जो सेवन सिस्टर हैं यानी मेघालय है, असम है, तो इस क्षेत्र में भी आपको सदाबहार वन पाया जाता है, क्योंकि यहीं देखिए क्या है, मेघालय में दुनिया की सबसे अधिक वर्षा होती है, है ना। मासिनराम ग्यारह सौ अस्सी सेंटीमीटर यहाँ लगभग वर्षा होती है, ठीक है। तो ये सब क्षेत्र क्या है, बहुत अधिक घने जंगल यानी सदाबहार वन इसी को कहा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं आपका पंद्रह नंबर प्रश्न है कि उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में कितनी वर्षा होती है। अब देखिए आपको बताया कि उष्णकटिबंधीय जो सदाबहार वन है यह वर्षा कितनी होगी, तो 200 से अधिक, ठीक है, 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है, 200 से लेकर 400 तक कभी-कभी ऑप्शन में मिलेगा आपको, है ना। तो 200 से अधिक वर्षा होती है, 200 से यहाँ कम कहीं नहीं वर्षा होगा, ठीक है। हाँ, अगला प्रश्न है आपका 16 नंबर के सदाबहार वन में पेड़ों की ऊंचाई लगभग कितनी होती है। बहुत इंपॉर्टेंट, जो यहाँ जो वन होते हैं, जो पेड़ पौधे होते हैं, लगभग 60 मीटर से अधिक ऊंचे क्यों होते हैं? देखिए आप सिर्फ आप स्किप करके चले जाइएगा ना तो आप कभी नहीं सीखिएगा, पूरा सुनिए और समझिएगा, एक बार समझ लीजिएगा तो आप कभी नहीं क्वेश्चन को भूलिएगा। इससे संबंधित जितने भी प्रश्न आपको आएंगे आप आराम से बना दीजिएगा। तो देखिए आखिर लंबा इतना क्यों होता है, तो इसका लंबा होने का रीजन है, ठीक है। यहाँ केरल में है साइलेंट वैली, साइलेंट वैली में जो पेड़ पौधे हैं इसीलिए इसका नाम पड़ गया है साइलेंट वैली, क्योंकि यहाँ जो जंगल है काफ़ी घने हैं, है ना, सूर्य की रोशनी भी पृथ्वी पे नहीं पहुंच पाती है, ठीक है। तो सूर्य का जो प्रकाश है उसको पाने के होड़ में सभी वृक्ष क्या हो जाते हैं, लंबे हो जाते हैं, ठीक है। एक दूसरे से आगे निकलने के होड़ में रहते हैं कि हम आगे निकलेंगे, हम सूर्य के प्रकाश को पाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से वो लंबे हो जाते हैं। अब इसकी जो ऊंचाई होती है लगभग 60 मीटर से अधिक लंबी होती है इसके पेड़ पौधे, ठीक है। कौन कौन से पौधे पाए जाते हैं ये एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, तो रोजवुड, महोगनी, एबोनी, बांस, ये सब पौधे यहाँ पाए जाते हैं।
अगला प्रश्न है कि उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन अपने पत्तों को किस प्रकार गिराती है? तो अपने पत्तों को जो ये एक बार नहीं गिराती है। देखिए पर्णपाती वन के बारे में आगे हम लोग देखेंगे तो पर्णपाती वन जो होता है वो अपने पत्ते को ये डेढ़ से दो महीने के लिए गिरा देती है, लेकिन जो सदाबहार वन है, है ना, जो सदाबहार वन है ये अपने पत्ते को थोड़े थोड़े समय के लिए गिराते रहते हैं, ठीक है, यानी हमेशा थोड़ा थोड़ा गिरते रहता है। और इसका पत्ता जो रहता है, ये जो वन होते हैं हमेशा हरे भरे रहते हैं सालों भर, इसीलिए इसको कहते हैं सदाबहार वन। अगला प्रश्न देखते हैं अठारह नंबर, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? देखिए अभी आपको बताए थे रोजवुड, महोगनी, सिनकोना, आवनुस, इसी को एबोनी कहते हैं, और बांस। ये आपका भी भी आई है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि महोगनी जो, जो वृक्ष है ये किस वन में पाए जाते हैं, तो सदाबहार वन में पाए जाते हैं, ठीक है, आपको खट से आप जवाब दे सकते हैं। तो ये आप याद रखिएगा, ये जो चार पांच जितने भी वृक्ष के हैं इसको आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं उन्नीस नंबर की उष्णकटिबंधीय जो सदाबहार वन है किस प्रकार के जंतु पाए जाते हैं, यानी जीव जंतु जो पाए जाते हैं वो किस प्रकार के होते हैं? तो लंगूर, बंदर, इसकी अन्य प्रजातियां, हाथी, है ना, इस टाइप के यहाँ पे जो जानवर है वो पाए जाते हैं। देखिए काफ़ी पेड़ जो होता है ना काफ़ी सटे सटे होते हैं, तो इसलिए बंदर इसलिए पाए जाते हैं क्योंकि एक पेड़ से दूसरे पेड़, दूसरे से तीसरे पेड़ हमेशा इन लोग उछलते रहते हैं, कूदते रहते हैं, तो इसीलिए ये बंदर के हर एक प्रजाति इस जंगल में पाए जाते हैं, ठीक है। और हाथी भी पाया जाता है क्योंकि साइलेंट वैली जो है वो सदाबहार वन है, वहाँ हाथी पाया जाता है। पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य का नाम सुने होंगे, तो पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? केरल में है, यानी साइलेंट वैली के में है, ठीक है, तो याद रखिएगा, तो वहाँ हाथी पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है कि एक सींग वाला गैंडा कहाँ पाया जाता है? तो एक सींग वाला गैंडा जो है असम काजीरंगा में पाया जाता है और ये भी सदाबहार वन है, है ना, एक सींग वाला गैंडा, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, काफ़ी बार एग्जाम में पूछे गए हैं। अगला प्रश्न देखते हैं आपका इक्कीस नंबर कि भारत में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन का विस्तार किन किन प्रदेशों में देखने को मिलता है? अब देखिए हम लोग तो सदाबहार देख लिए, अब हमको देखना है पर्णपाती। पर्णपाती नाम है इसको, पर्णपाती मतलब अपने पत्ते को गिरा देना, ठीक है। तो ये जो पत्ते को गिरा देती है इस प्रकार, जो ये भी उष्णकटिबंधीय वन है क्योंकि ये भी साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ से लेकर साढ़े तेईस डिग्री साउथ के बीच में पाया जाता है, यानी कर्क मकर के बीच में पाया जाता है ये। तो ये कहाँ कहाँ भारत में पाया जाता है? तो ये बिहार, यूपी, एमपी, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, यानी अधिकतर जितने भी क्षेत्र हैं उस पे पाया जाता है दोस्तों उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, है ना। तो ये याद रखिएगा, ठीक है। और ये जो है भारत का सबसे महत्वपूर्ण वन है, ठीक है। हाँ चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका बाईस नंबर की पर्णपाती वन प्रदेश में कितने सेंटीमीटर वर्षा होती है? तो देखिए इस वन में जो वर्षा होती है वो 100 से लेकर के 200 सेंटीमीटर में। अब देखिए पर्णपाती वन को भी दो भाग में बांट दिया गया है, एक आर्द्र और एक शुष्क।
है ना। तो आर्द्र जो पर्णपाती वन होते हैं वहाँ 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा होती है, ठीक है। तो इसको कहीं कहीं आपको ऑप्शन में मिल जाएगा कि आर्द्र पर्णपाती वन में कितनी वर्षा होती है, तो 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा होती है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं आपका कि उष्ण पर्णपाती, देखिए आ गया ना, अभी था आर्द्र, अब है उष्ण पर्णपाती वन। तो उष्ण पर्णपाती वन में 50 से लेकर के 200, नाम ही है इसका उष्ण मतलब गर्म, तो गर्म क्षेत्र में वर्षा कम होगा, और जब आर्द्र है तो वर्षा ज़्यादा होगा, तो 100 से 200 आर्द्र हो गया और उष्ण हो गया 50 से 200 सेंटीमीटर, बस समझने वाली बात है। तो होता है 50 से 200 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है, ठीक है। देखिए दो, दोस्तों थोड़ा सा मेरी तबीयत ख़राब है, आप लोग थोड़ा सा अगर आवाज़ में थोड़ा सा ऊंच नीच हो तो आप लोग थोड़ा मैनेज कीजिएगा, है ना। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और अभी तक हमारे चैनल को आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर करें, है ना। चलिए 24 नंबर प्रश्न देखते हैं कि उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन को अन्य किस नाम से जाना जाता है। तो उष्णकटिबंधीय जो पर्णपाती वन है इसी को कहते हैं पतझड़ वन, है ना। पत्ता झाड़ देना, पत्ता क्योंकि ये झाड़ देता है इसलिए इसका नाम पड़ गया पतझड़ वन, ठीक है। तो याद रखिएगा पतझड़ वन इसी को कहा जाता है और ये इस टाइप के भी कितना बार एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं आपका 25 नंबर प्रश्न है कि पर्णपाती वन अपनी पत्तियों को एक साथ कितने दिनों के लिए गिरा देते हैं। तो आपको बताए थे 1.5 से 2 माह के लिए ये अपने पत्ते को क्या करते हैं, गिरा देते हैं, मतलब पूरा एकदम लगेगा कि इसमें मतलब पत्ता है ही नहीं, बिना पत्ते वाले पौधे बन जाते हैं ना शुष्क समय पे। तो ये 1.5 से 2 माह के लिए अपने पत्ते को क्या करते हैं, गिरा देते हैं। अगला प्रश्न है आपका 26 नंबर, आर्द्र पर्णपाती वन किस क्षेत्रों में पाए जाते हैं? जो आर्द्र पर्णपाती वन है ये कौन से क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो ये जो पर्णपाती वन है ये पूर्वी भाग, पूर्वी भाग कहने का मतलब हुआ कि हमारा जो नॉर्थ ईस्ट का जो राज्य है ना वहाँ कहीं कहीं ये क्षेत्र पाया जाता है, ये सॉरी इस प्रकार के वन पाए जाते हैं। दूसरा है उत्तर पूर्वी राज्य, हिमालय के पर्वतीय प्रदेश, जो हिमालय के पर्वतीय क्षेत्र जैसे कि उत्तराखंड हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, है ना, तो ये सब क्षेत्रों में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन पाए जाते हैं। और है कि झारखंड के पठारी क्षेत्र, पठारी क्षेत्र में भी आर्द्र पर्णपाती वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट है कि आपको पश्चिमी घाट के पूर्वी ढाल पे भी आर्द्र पर्णपाती वन पाए जाते हैं। तो ये क्षेत्र आप याद रखिए, बार बार आपको क्षेत्र पूछ लिया जाता है एग्जाम में। अगला प्रश्न है आपको 27 की चंदन तथा सागवान के वृक्ष किस वन के पौधे हैं, है ना। मतलब कि ये सदाबहार वन है, पर्णपाती वन है, कैसा वन है? तो चंदन की लकड़ी, चंदन कहाँ पाया जाता है? चंदन जो पाया जाता है वो सबसे ज़्यादा भारत में कर्नाटक में पाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। और सागवान, ये दोनों जो वृक्ष है ये उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन के वृक्ष हैं दोस्तों। कौन से वृक्ष के दोस्त, मतलब कौन से वन के वृक्ष हैं? तो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन के वृक्ष है चंदन तथा सागवान। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका 28 नंबर की पर्णपाती वन में कौन से वृक्ष पाए जाते हैं?
तो पर्णपाती वन में वृक्ष आपको बताना है कौन कौन से, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछे गए हैं। वन देखिए तीन चार चीज पूछा जाता है। सबसे पहले क्षेत्र आप याद रखिए, उसमें कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं, वहाँ कितना वर्षा होती है, ठीक ना, और वो कौन कौन से पौधे वहाँ पाए जाते हैं। तो ये चार पांच चीज़ आपको हमेशा याद रखना है वन के लिए। तो यहाँ जो वन वृक्ष जो पाए जाते हैं वो साल है, बांस है, शीशम है, खैर है, कुसुम है, अर्जुन है, सहतूत है, ये महत्वपूर्ण कुछ वृक्ष हैं, ठीक है। और इसके अलावा भी जैसे कि आप, आप अपने आसपास देखते होंगे, अगर आप बिहार, यूपी, बंगाल के हैं तो आप देखते हैं अपने आसपास आम का पौधा है, तो आम का पौधा भी क्या, क्या आता है, ये भी पर्णपाती वन में ही आता है, है ना, तो याद रखिएगा। अगला है 29 नंबर प्रश्न की पर्णपाती वन में कौन कौन से पशु पाए जाते हैं। आपको पता है, आपको पशु याद रखना बहुत जरूरी है। तो पशु जो है यहाँ पाए जाते हैं सिंह, सिंह मतलब शेर, जंगली सुअर, ठीक है, हिरन, बाघ, हाथी इत्यादि, इस प्रकार के जो है ये पर्णपाती वन में पशुएं पाए जाते हैं। और यहाँ जो मोर बहुतायत रूप में पाया जाता है, काफ़ी बार यहाँ पूछा गया है कि मोर जो किस वन में पाए जाते हैं, तो पर्णपाती वन में मोर पाए जाते हैं दोस्तों, तो याद रखिएगा पर्णपाती वन में मोर, ठीक है। अगला प्रश्न है और आज का लास्ट प्रश्न है। तो दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो please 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 जरूर सब्सक्राइब कर ले और अपने दोस्तों के साथ जरूर से जरूर शेयर करें दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगे तो एक बार लाइक कीजिएगा और लास्ट में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। चलिए थर्टी नंबर प्रश्न देखते हैं कि उष्णकटिबंधीय कटीले वन में कितनी वर्षा होती है, है ना, यहाँ वर्षा कितनी होती है। अब देखिए हम लोग सदाबहार देख लिए, पर्णपाती देख लिए, अब आ गए हैं कटीले वन। कटीले वन में कि यहाँ जो कटीले वन है, मतलब कि यहाँ उष्ण कटिबंधीय कटीले, या क्यों, क्योंकि ये जो क्षेत्र है जो भी कटीले वन होगा वहाँ पे वर्षा बहुत कम होता है। जैसे कि हमारा राजस्थान है, गुजरात वाला क्षेत्र है, वहाँ क्या होता है, बहुत वर्षा कम होता है, और जहाँ वर्षा कम होगा तो वहाँ कटीले वन पाया जाएगा। तो यहाँ मात्र 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है दोस्तों, है ना, 50 से भी कम वर्षा होती है कटीले वन। तो ये था दोस्तों आज का 30 प्रश्न, आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताइएगा। और दोस्तों अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ अगर शेयर करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, ताकि दूसरे को भी इसका लाभ मिल सके। और फिर कल मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट नंबर 26 नंबर टेस्ट के साथ, कल हम लोग मिलते हैं। और इसके अलावा आपको पॉलिटी का भी क्वेश्चन तैयार किया जा रहा है, हिस्ट्री का तैयार किया जा रहा है, थोड़ा सा तबीयत ख़राब है इसलिए वजह से नहीं हो पा रहा है, है ना, तो आप लोग थोड़ा मैनेज कीजिए। और इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो ये हमारा teligram channel है और ये फेसबुक है, ये दोनों आप जुड़ सके और यहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। कल मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।